Hey guys, this is Rakib, welcome back to another video. और इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं kinemaster की एक्सपोर्टिंग प्रॉब्लम के बारे में, क्योंकि kinemaster को सभी ने अपडेटेड किया है और अपडेटेड करने के बाद यहाँ वीडियो तो एडिंग एडिटिंग हो जाता है आसानी से, लेकिन वीडियो जो है वो एक्सपोर्ट नहीं कर पाते हैं। लेकिन एक्सपोर्ट नहीं हो रहा है क्योंकि इसमें कुछ सेटिंग करना पड़ता है। तो इस वीडियो में हम सीखेंगे कि kinemaster की एक्सपोर्टिंग प्रॉब्लम को कैसे सॉल्व किया जाता है। तो चलिए शुरू करते हैं। तो दोस्तों मैंने एक्सपोर्टिंग में क्लिक किया, देखिए यहाँ an error occurred while exporting please try again, यानी एक्सपोर्ट नहीं होने वाला है। तो इसे ठीक करने के लिए सबसे पहले आपको मैं यहाँ से ओके में क्लिक करता हूँ और यहाँ से बैक आना होगा आपको। एक बार फिर से बैक में क्लिक करता हूँ और बैक में क्लिक करने के बाद जब आप kinemaster ओपन करोगे तो आपके सामने इस तरह इंटरफेस आ जाएगा। आपको इस सेटिंग वाले ऑप्शन में जाना है। तो मैं यहाँ से सेटिंग वाले ऑप्शन में क्लिक करता हूँ और सेटिंग में क्लिक करने के बाद आपको नीचे आ जाना है। एकदम नीचे आने के बाद आपको यहाँ एडवांस एंड एक्सपेरिमेंटल सेटिंग इसमें क्लिक करना है। यहाँ क्लिक करने के बाद आपको बहुत सारे ऑप्शन दिख जाएगा। तो आपको तीन नंबर वाला जो ऑप्शन है allow export frame rate up to sixty F P S, इसे एनेबल करना होगा। तो मैं यहाँ से एनेबल कर दिया। उसके बाद allow import frame rate up to two hundred forty F P S, इसे भी एनेबल करना होगा। तो मैं यहाँ से इसे एनेबल कर देता हूँ। उसके बाद आपको जैसे ही एनेबल करेंगे तो आपके सामने वार्निंग आ जाएगा, तो कंटिन्यू एनीवे में क्लिक करना होगा। तो मैं यहाँ से कंटिन्यू एनीवे में क्लिक किया। उसके बाद लास्ट वाला जो ऑप्शन है अनलिमिटेड वीडियो लेयर मोड, इसे एनेबल करना होगा। तो मैं यहाँ से अनलिमिटेड वीडियो लेयर को एनेबल करता हूँ। उसके बाद कंटिन्यू एनीवे में क्लिक किया और ये सब करने के बाद आपको यहाँ से बैक आना होगा। तो मैं यहाँ से बैक में क्लिक करता हूँ। एक बार बैक में क्लिक करने के बाद ऊपर आ जाना है। यहाँ देखिए माई इंफॉर्मेशन अबाउट kinemaster और डिवाइस कैपेबिलिटी इंफॉर्मेशन, तो तीन नंबर ऑप्शन में क्लिक करना है डिवाइस कैपेबिलिटी इंफॉर्मेशन में। तो मैं यहाँ क्लिक करता हूँ। यहाँ क्लिक करने के बाद आपको यहाँ थ्री डॉट में क्लिक करना है। तो मैं यहाँ से थ्री डॉट में क्लिक करता हूँ। उसके बाद रन एनालिसिस नाउ इसमें क्लिक करना होगा। तो मैं यहाँ से इसमें क्लिक करता हूँ। दोस्तों जैसे ही आप रन एनालिसिस नाउ में क्लिक करेंगे तो ना रन एनालिसिस नाउ फिर आ जाएगा, तो आपको इसमें क्लिक करना है। तो मैं यहाँ से रन एनालिसिस नाउ में क्लिक करता हूँ और यहाँ देखिए hardware performance analysis in progress, please do not turn off KineMaster और switch to another app while the analysis is progress, यानी जब तक एनालिसिस कंप्लीट ना हो जाए तब तक आप किसी दूसरे ऐप में ना चले जाए। यह थोड़ा सा वेट करना होगा। वेट करने के बाद आपके सामने रिजल्ट आ जाएगा कि आपके डिवाइस में क्या-क्या सपोर्ट होने वाला है, यहाँ शो हो जाएगा। तो मेरा डिवाइस जो है गैलेक्सी एम फिफ्टी वन है, इसमें चौदह सौ चालीस पी यानी क्यू एच डी सपोर्ट करता है। तो ये सब सेटिंग करने के बाद आपको यहाँ से बैक आना होगा। बैक आने के बाद एक बार मोबाइल को स्विच ऑफ करके स्विच ऑन कर दीजिए। उसके बाद आप वीडियो यहाँ से एडिट कीजिए और एडिट करने के बाद आप एक्सपोर्ट भी कर पाएंगे। तो दोस्तों इस तरह से आप kinemaster की प्रॉब्लम को सॉल्व कर सकते हैं। तो इस वीडियो में इतना ही दोस्तों, मुझे उम्मीद है आपको वीडियोस पसंद आया होगा। अगर आपको वीडियो पसंद आई तो इस वीडियो को लाइक कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा, क्योंकि मैं आपके लिए रोज़ाना ऐसे ही इंटरेस्टिंग वीडियोस लेके आता रहता हूँ।